एक छोटा सा उपाए मवश्य तरिये मान लो कि आपको लग रहा है कि आपके घर में पित्र दोश है आपको ऐसा महसूस होता है आपको लगता है किसी भी नौरात्री के पहले जो मवस्य अपड़ती चावल की कटोरी में एक कपूर का तुकड़ार रख कर उसका धरवाजे के बाहर कटोरी में ही चावल रखी हुई कटोरी में ही उसको पित्र का आपको कश्ट दे रहे हैं, पित्र आपको तकलीब दे रहे हैं, कोई काम नहीं होने दे रहे हैं, या कहीं आपको इसा लगता है कि पित्रों का दोश है, तो वो पित्र दोश, देवी, अब ये जो आप करेंगे, ये कब कर रहे हैं, अमावस्या के दिन, आप उसको रख रहे ह अमावस्या के दिन उसको रख कर रात भर अपने रखा कपूर के साथ में सुभा एकम पढ़ गई नौरात्रे लग गई उसी दिन उसको जला कर अपने पटक दिया अर्थात उससे देवी और पित्र इन दोनों का अशिर्वाद जो प्राप्त होता है तो घर में से यह उसको लें लो उसके अंदर का जो बुर्दा होता ए अंदर का भाग होता है उसको निकालना और उस प्रेल के फल में हाटा सेघ कर शकर मिला कर उसको उसके घर में घुमाने के बाद मैं जद जिसको कालसर्प दोष बताया है पित्र दोष बताया है या वास्तू-दोष vit्म बतायाермे घर में सब्दूर भुमाकर अपने परिवार ना आप एकारह में होती है कारे में सफलता प्राप्त होने लगते हैं क्तो कई बार करते हैं महारा जियह अगर अशड già मालुम पड़े कि आपको लगने रहे हैं सिमहापुराण की करें मानलो ओशदी आपको नहीं लग रहे हैं, आपने ओशदी बहुत दिनों से ले रहे हैं, कोई दवाई, मानलो आप किसी भी दवाई को गरण कर रहे हैं, और वो ओशदी लगी नहीं रहे हैं, वो शरीर को लगी नहीं पा रहे हैं, और आप ठीकी नहीं हो पा रहे हैं, पंदर अधर मत्री फलक यह अंदर वह करा लगो यह लोगा जो अँदर का जो भाग मंधिड आलब को प्रणाने करको घंडाने अपर कम 14.40 म्धिर और उस बेले के फलका गुर्दा सा गला हुआ पानी शिवजी को ले जाकर समर्पित कर दीजिए उस पानी में से थोड़ा सा एक चमच पानी शिवजी पे चड़ा हुआ लेकर जाईए उस पानी को जो बिमार रहती है उसको ओशदी देने से पहले मात्र आधी चमच से भी बस्तो